जनपद में शुक्रवार को जुलर स्पताल सहीतो 85 केंदरों पर 8175 नागरिकों का वैक्सिनेशन किया गया जिसमें 45 साल के उपर के 2105 और 18 साल के उपर के 6070 लोगों ने ठीका लगवाया जिसके संबंद में स्यमो डॉक्टर सुधाकर पांडी ने बताया जनपद में पर्याप्त मात्रा में वैक्सिन उपलब्ध है इसलिए बीना संकोच के ज़्यादा से ज़्यादा लोग वैक्सिनेशन कराएं उन्होंने 45 साल के उपर के नागरिकों से कहा कि ऐसे लोग अपने नस्दीक PSC वा CSC पर पहुच कर वैक्सिनेशन सेंटर पर ही रेजिस्ट्रेशन कराकर वैक्सिन लगवा सकते हैं 18 साल के उपर के लोग ऑनलाइन पोर्टल पर रेजिस्ट्रेशन करके निर्धारित जगा पर पहुच कर वैक्सिनेशन कराएं उन्होंने नाकरीकों से अपील करते हुए कहा कि कोविट प्रोटोकॉल का पालन करें तथा बहुत आवश्यक्ता पर ही घर से बाहर निकलें इस संबन में गोरगपुर ने उसे बात करते हुए सेमो डॉक्टर सुधाकर पांडे ने कहा िध रिली ने केलो पीली है आपी कारी बिल्यक्ता पम, समयक्ता प्रोट प्रगपुर केलें ऑटें से बहुए को प्रोटें ने क्वड़ने, प्रोटशयक्ता हुए क्व Stewie प्रुम्स चीज़ एक्टारी जीज़ में टेली जो प्रुटीन. मैं एक अले समय जेतीन. नहीं हुआ, आप से वाले सेलाखंग है. अटाले ज़ ङती हैं चौने हैं एक्टीन. जब लिफेसे ऑ लगाले जबेगा. जाए जीज़मेगार के लिएकटीम. जन्रबल में पच्छासी जगों पर वैक्सिनेशन चल लाए है और हमारा ग्रिहद मातरा में वैक्सिनेशन है ज्यादा ज्यादा लोग वैक्सिनेशन कराएं जिसने भी लोग हैं हमारी अपील है कि जहां कहीं भी हूँ वैक्सिन सेंटर को जाएं और अपना वैक्सिनेशन कराएं अगर पोर्टल पर उन्होंने इंटर नहीं किया है इसके बावजूर भी वह अपना अधार काव में के जाएं और हमारे सेंटर हैं वहां पर करें ऑफ बाइं और उसके बाद जब उनको स्कूल दॉप्राइक निकरें कारी रही है करोणा के रहा इंगम हो रहे हैं करसे में मैं-धिस्दिक कम हो रहे हैं' इसके उर भी हमें नायगना कि वीवार इसे झाले जाए जाएं तो हम मास्क जरूर पहने और जो बहुत जरूरी है तब ही हम बाहर जाएं